Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर करंट अफेयर 2021-22 से रिलेटेड। तो काफ़ी सारे एग्जाम्स रहेंगे आपके आगे आने वाले दो से तीन महीने में, काफ़ी सारे एग्जाम्स आने वाले हैं, तो उनके लिए जो करंट अफेयर मोस्ट इंपॉर्टेंट रह सकता है उसके लिए हमने एक सीरीज स्टार्ट करी हुई है अक्टूबर 2021 से लेके मार्च 2022 की सीरीज। इसका छठा पार्ट, सिक्स्थ पार्ट आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। अगर आपने पुराने पार्ट्स इसके मिस कर दिए हैं तो इसकी एक सेपरेट Playlist बना दी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसमें जाके पुराने पार्ट्स को कवर कर सकते हैं। जो लास्ट सिक्स मंथ के Current Affairs होंगे वो आपको इसमें कवर कराए जाएंगे। जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए ये वीडियो आपकी इंपॉर्टेंट रहेगी। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, which of the following country regained top spot as India's trade partner in 2021। तो 2021 में इंडिया ने कौन सी कंट्री के साथ, किस कंट्री के साथ सबसे ज़्यादा ट्रेड किया है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट सबसे ज़्यादा कौन सी कंट्री के साथ इंडिया का हुआ है? तो आपका आंसर हो जाएगा अमेरिका। अमेरिका के साथ सबसे ज़्यादा ट्रेड किया है इंडिया ने। वैसे तो हम बॉयकॉट चाइना की बात करते हैं, लेकिन अमेरिका से थोड़े ही पॉइंट पीछे रहा है चाइना। तो चाइना भी फर्स्ट स्पॉट पे आते आते रह गया है। तो जो चाइना का प्रोडक्ट है वो हम एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं और उससे इंपोर्ट हम काफ़ी ज़्यादा मात्रा में कर रहे हैं सामान को। तो अभी बॉयकॉट जो चल रहा है, जो आत्मनिर्भर चल रहा है, उसकी स्कीम चल रही है, लेकिन काफ़ी सारे आइटम्स हैं जिन पे हम डिपेंड हैं अभी चाइना के ऊपर। तो अमेरिका के साथ भी डिफेंस से रिलेटेड काफ़ी सारे इक्विपमेंट्स हैं जो कि हमने 2021 में बाय किए थे, क्योंकि चाइना से विवाद जो चल रहा है उसको देखते हुए इंडिया ने काफ़ी सारे डिफेंस के आइटम्स अमेरिका से बाय किए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which country has topped in Global Digital Skill Index 2022? तो ग्लोबल डिजिटल इंडेक्स 2022 में इन कौन सी कंट्री रही है टॉप पे? तो आपका आंसर हो जाएगा इंडिया। तो इंडिया पहले रैंक पे रही है ग्लोबल डिजिटल स्किल्स इंडेक्स 2022। जब अपना देश किसी ग्लोबल इंडेक्स में टॉप पे आता है तो वो एक अच्छी बात होती है कि हमारा देश जो है वो टॉप पे रहा है सारी कंट्रीज में इस रिपोर्ट में। तो ये आपको ध्यान रखना है, ग्लोबल डिजिटल स्किल्स इंडेक्स 2022 में इंडिया पहले स्थान पे रहा है। Who has been re-elected as the chairman of International Olympic Committee IOC in February 2022? तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के चेयरमैन दोबारा से चुन लिए गए हैं, उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एमा तेरो। एमा तेरो जो है इनको दोबारा ही चुन लिया गया है आपका चेयरमैन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का। Who has written the book Golden Boy Neeraj Chopra? तो नीरज चोपड़ा के द्वारा ओलंपिक में गोल्डन गोल्डन मेडल दिलाया गया है भारत को, इसी वजह से इनके ऊपर एक बुक लिखी गई है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा। तो इस बुक को किसके द्वारा लिखा गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा नवदीप सिंह गिल। नवदीप सिंह गिल इस बुक के ऑथर रहेंगे, जिसका टाइटल रहेगा golden boy Neeraj Chopra.
Who is appointed as the new CEO of National E Governance Division NEGD? तो नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन के नए सीईओ कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा अभिषेक सिंह। अभिषेक सिंह को हाल ही में चुना गया है नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन का सीईओ। तो काफ़ी सारी अपॉइंटमेंट हुई हैं आपकी 2022 में, फरवरी में खास तौर से काफ़ी सारी अपॉइंटमेंट्स करी गई हैं। तो फरवरी की अपॉइंटमेंट ही आज हम इस वीडियो में कवर कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who has been appointed as the brand ambassador of A23, an app owned by online skill gaming company Head Digital Works? तो हेड डिजिटल वर्क जो कि एक ऑनलाइन स्किल गेमिंग कंपनी है, उनकी एक एप्लीकेशन रहेगी ए ट्वेंटी थ्री, उसका ब्रांड एम्बेसडर किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा किंग खान। जो शाहरुख खान है उनको ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है ए टू थ्री कंपनी का, जो कि एक गेमिंग कंपनी है हेड डिजिटल वर्क, उसका एक एप्लीकेशन रहेगी। Who among is appointed as Controller General of Accounts? तो कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, एक तो होता है कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया, एक होता है कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स। तो कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सोनाली सिंह। सोनाली सिंह को अभी चुना गया है कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, और इनके पास ये एडिशनल चार्ज रहेगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम बताना चाहते हैं STATIC GK की एक TOPICWISE EBOOK हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है, जो कि सिर्फ आपको सिक्सटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। इंपॉर्टेंट क्यों रहेगी? क्योंकि इसमें चौदह से पंद्रह ये टॉपिक्स कवर किए गए हैं जिनसे एग्जाम्स में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपके जो आने वाले एग्जाम्स हैं, ssc cgl हो गया, सीएचएसएल हो गया, railway ग्रुप डी हो गया, railway सीबीटी टू हो गया, तो इन एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ई बुक रहेगी, क्योंकि हंड्रेड परसेंट आपको इसमें से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम्स में। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। अगर आपको डाउनलोडिंग में कुछ इशू आता है तो ये हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। Who has been roped in as the brand ambassador of Krishi Network? तो कृषि नेटवर्क का ब्रांड एम्बेसडर अभी हाल ही में किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पंकज त्रिपाठी। पंकज त्रिपाठी एक भारतीय एक्टर रहेंगे, इनको ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है कृषि नेटवर्क का। Who has been elected as the president of Institute of Chartered Accountants of India for the two for the 2022-23 term? तो 2022-2023 टर्म के लिए Institute of Chartered Accountant of India का प्रेसिडेंट किसको चुना गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। तो हमारा आंसर हो जाएगा देबाशीष मिश्रा। देबाशीष मित्र, देबाशीष मित्र को चुना गया है हाल ही में president Institute of Chartered Accountants of India का 2022 से 23 टर्म के लिए।
Which short film has won the NHRC short film award competition? तो NHRC short film award competition कौन सी शॉर्ट फिल्म के द्वारा जीता गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा स्ट्रीट स्टूडेंट। तो स्ट्रीट स्टूडेंट जो कि एक शॉर्ट फिल्म है, इसके द्वारा अवार्ड जीता गया है, जो कि रहेगा NHRC short film award competition में। The government of which state has started Pankh Abhiyan to make girls and women self reliant? तो जो महिलाएं हैं, जो गर्ल्स हैं, जो वुमेन्स हैं, उनको सेल्फ रिलायंट अपने दम पे बनाने के लिए उनको एक गवर्नमेंट ऑफ स्टेट के द्वारा एक स्कीम को लॉन्च किया गया है जिसका नाम रहेगा पंख अभियान। तो ये कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है पंख अभियान को, जिससे कि गर्ल्स और वुमेन्स को सेल्फ रिलायंट बनाया जा सके। Who among is appointed as the CEO and MD of Air India in February 2022? Most important question है, एग्जाम्स में देखा आपको देखने को मिलेगा। तो एयर इंडिया के सीईओ और एमडी कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा इल्कर आई, इल्कर आईसी। इल्कर आईसी को अभी हाल ही में सीईओ और एमडी चुना गया है एयर इंडिया का। Which state won the best state tableau of Republic Day parade 2022? तो सबसे बढ़िया झांकी का जो दर्जा मिला है, जो स्टेट कौन सी है जिसकी सबसे बढ़िया झांकी रही है रिपब्लिक डे परेड 2022 में, तो आपका आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश स्टेट की जो झांकी रही थी, जो टेबलो रही थी, उसको रिपब्लिक डे परेड में 2022 में बेस्ट अवार्ड दिया गया है। तो ये आपको ध्यान रखना है, जो उत्तर प्रदेश की झांकी थी उसमें जो वाराणसी में जो डेवलपमेंट हुई है, जो वाराणसी का कॉरिडोर बनाया गया उससे रिलेटेड दिखाया गया था, अयोध्या से रिलेटेड भी उसमें दिखाया जाता है, तो उसकी वजह से बेस्ट स्टेट टैब्लो मिला है रिपब्लिक डे परेड 2022 में उत्तर प्रदेश को। Which country has successfully test fired the medium range ballistic missile Hwasong 12? Hwasong 12 जो है एक मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल रहेगी, किसके द्वारा टेस्ट फायर की गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नॉर्थ कोरिया। नॉर्थ कोरिया के द्वारा इस मिसाइल को टेस्ट फायर किया गया है, जिसकी रेंज रहेगी करीबन 3600 किलोमीटर से 6000 किलोमीटर के बीच। तो एक एस्टिमेट रेंज रहेगी, होसोंग 12 इसका नाम रहेगा, मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है। Who has been assigned as the chairman of Central Board of Secondary Education, जिसको कि हम सीबीएसई के नाम से जानते हैं, इन फरवरी 2022। तो CBSE Central Board of Secondary Education के चेयरमैन कौन चुने गए हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा विनीत जोशी। विनीत जोशी को चेयरमैन चुना गया है Central Board of Secondary Education का फरवरी 2022 में। Rahul Bhatia has recently been appointed as the MD of which airlines? तो कौन सी एयरलाइन रहेगी जिसके एमडी चुने गया है राहुल भाटिया को? तो हमारा आंसर हो जाएगा इंडिगो। इंडिगो जो एक एयरलाइन है इसका एमडी चुना गया है राहुल भाटिया को।
Where is the Spiti Gustor festival 2022 celebrated? तो स्पीति गस्टर फेस्टिवल 2022 में कौन सी स्टेट में सेलिब्रेट किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लद्दाख। तो यहाँ पे स्टेट नहीं यूनियन टेरिटरी रहेगी, तो यूनियन टेरिटरी में सेलिब्रेट किया गया है स्पीति गस्टर फेस्टिवल 2022 का, जो कि रहेगी Ladakh. Who among is elected as the president of Germany? Germany के हाल ही में प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं या फिर री इलेक्ट हुए हैं, पाँच साल के लिए इनका जो कार्यकाल है वो दोबारा बढ़ाया गया है, री इलेक्ट हो चुके हैं। तो इनका क्या नाम रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा Frank Walter Steinmeier. Frank Walter Steinmeier को दोबारा चुना गया है, इलेक्ट किया गया है प्रेसिडेंट जर्मनी का। अब आपको जो चांसलर हैं, जर्मनी के जो चांसलर रहेंगे, पहले एंजेला मार्कल थी, लेकिन ये भी नए चुने गए हैं। तो अगर आपको उनका नाम ध्यान है, हमने पीछे ही कवर किया था जब उनकी अपॉइंटमेंट हुई थी, तो अगर आपको उनका नाम ध्यान है तो आप कमेंट बॉक्स में हमको टाइप करके बताएं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who among has been selected as the brand ambassador of Bata India? तो बाटा इंडिया जो कंपनी है इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा दिशा पटानी। एक भारतीय एक्ट्रेस रहेंगी दिशा पटानी, इनको ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है बाटा इंडिया का। Which IPL team has become the country's first sports unicorn? तो इंडिया की पहली स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न कौन सी आईपीएल टीम बनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा क्योंकि कंट्री की, इंडिया की पहली स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न है। तो क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Chennai Super Kings. Chennai Super Kings India की पहली स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न एक टीम बनी है आईपीएल की। Who has been appointed as executive chairman of Tata Sons? तो टाटा सन्स के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा एन चंद्रशेखर। एन चंद्रशेखरन को एग्जीक्यूटिव चेयरमैन चुना गया है टाटा सन्स का, और इनका भी जो टाइम पीरियड रहेगा, इनको दोबारा अपॉइंट किया गया है, दोबारा इलेक्ट किया गया है एग्जीक्यूटिव चेयरमैन की पोस्ट के लिए टाटा सन्स की। Who has won the ICC Spirit of Cricket Award 2021? तो ICC Spirit of Cricket Award 2021 से किसको सम्मानित किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा डेरिल मिचेल। डेरिल मिचेल को सम्मानित किया गया है ICC Spirit of Cricket Award 2021 से, और ये न्यूजीलैंड के एक प्लेयर रहेंगे। Who has become the youngest Indian to win the title of badminton tournament Odisha Open 2022? तो उड़ीसा ओपन 2022 जो कि एक बैडमिंटन टूर्नामेंट होता है, इसका जो टाइटल जीता गया है वो किसके द्वारा जीता गया है और ये यंगेस्ट इंडियन रहेंगे टाइटल जीतने वाले? तो हमारा आंसर हो जाएगा उन्नति हुड्डा। उन्नति हुड्डा के द्वारा जीता गया है, ये यंगेस्ट इंडियन बन चुकी हैं उड़ीसा ओपन 2022 का टाइटल जीतने वाली, जो कि एक बैडमिंटन का टूर्नामेंट होता है।
Who has been appointed Chief Justice of Madras High Court in February 2022? तो आपका ssc cgl का जो एग्जाम होगा अप्रैल 2022 में, उसमें 100% आपको किसी ना किसी शिफ्ट में ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। गारंटी रहेगी हमारी, एक बार आपको ये क्वेश्चन जरूर मिलेगा कि chief justice Madras high court के कौन चुने गए हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा मुनीश्वर नाथ भंडारी। मुनीश्वर नाथ भंडारी को चीफ जस्टिस चुना गया है मद्रास हाई कोर्ट का। आपको जरूर ध्यान रखना है, most important question. Sourav Ganguly laid the foundation stone of world's third largest cricket stadium in which city? तो सौरव गांगुली के द्वारा फाउंडेशन स्टोन रखी गई है दुनिया के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम की कौन सी सिटी में। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ये दुनिया का तीसरे नंबर का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम रहेगा और इंडिया का दूसरे नंबर का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम रहेगा। इंडिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पे है? वो है अहमदाबाद में। क्या नाम है उसका? तो नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम रहेगा, जो कि इंडिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है। इंडिया का दूसरे नंबर का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है कौन सी सिटी में? तो हमारा आंसर हो जाएगा जयपुर। जयपुर में इंडिया का दूसरे नंबर का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाया जा रहा है और ये दुनिया का तीसरे नंबर का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम हो जाएगा। Indian Coast Guard has celebrated which of its raising day on 1 February 2022? तो इंडियन कोस्ट गार्ड ने अपना कौन सा रेजिंग डे मनाया है 1 फरवरी 2022 को? तो हमारा आंसर हो जाएगा forty sixth. Forty sixth raising day मनाया गया है इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा 1 फरवरी 2022 को। Who is appointed as the chairman of Pfizer India Company in February 2022? तो पी फाइजर इंडिया कंपनी के चेयरमैन किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रदीप शाह। प्रदीप शाह को पी फाइजर इंडिया कंपनी का चेयरमैन चुना गया है। इनसे पहले आर ए शाह जो थे ये चेयरमैन थे पी फाइजर इंडिया कंपनी के। Who is appointed as the new director of National Council of Educational Research and Training, जिसको कि हम एनसीईआरटी के नाम से जानते हैं। तो एनसीईआरटी के नए डायरेक्टर कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा दिनेश प्रसाद सकलानी। दिनेश प्रकाश सकलानी को अभी हाल ही में आपका न्यू डायरेक्टर चुना गया है एनसीईआरटी का, National Council of Educational Research and Training का। In budget 2022-2023, what percentage tax is imposed on cryptocurrency? इस क्वेश्चन को हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि क्रिप्टो करेंसी पे कितना परसेंट टैक्स इंपोज किया गया है बजट 2022-23 में इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा। तो आपका आंसर हो जाएगा 30%। तो 30% का टैक्स इंपोज किया गया है क्रिप्टो करेंसी पे इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा।
Who is appointed as Agriculture Secretary of India in February 2022? तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, एग्रीकल्चर सेक्रेटरी किसको चुना गया है फरवरी 2022 में? तो हमारा आंसर हो जाएगा मनोज आहूजा। मनोज आहूजा को एग्रीकल्चर सेक्रेटरी चुना गया है इंडिया का 2022 में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम 30 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं इस सीरीज में। 30 क्वेश्चंस के बाद हम एक क्विज को डिस्कस करते हैं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना होता है। तो क्विज देख लेते हैं हमारा। तो आज का क्विज रहेगा हमारा, which city has become the startup capital of India as per the economical survey 2021-22। तो हमने जो कल की करंट अफेयर की वीडियो थी उसमें इस क्वेश्चन को डिस्कस किया था कि इकोनॉमिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा स्टार्टअप कैपिटल ऑफ इंडिया किस सिटी को चुना गया है। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कि कौन सी सिटी है इंडिया की जिसको स्टार्टअप कैपिटल ऑफ इंडिया बनाया गया है। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पे आपको लगातार वीडियोस, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके एग्जाम्स के लिए प्रोवाइड कराई जा रही हैं और अलग-अलग सीरीज रहेंगी जो कि चलाई जा रही हैं आपके एग्जाम्स के लिए। साथ ही साथ हमारी चार ई बुक्स हैं, चारों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप हमारी ई बुक्स को ज़रूर बाय कर लें, वो भी आपके एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगी। धन्यवाद दोस्तों।